जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए सुनते हैं magh Maas Mahatmya कथा में चौदहवें अध्याय की कथा। अब तक आपने जो कि एक से लेकर तेरह अध्याय कथा को श्रवण किया, अगर आपने अब तक पिछले अध्याय कथा को नहीं सुना हो तो हमारे चैनल पे जो कि माघ मास महात्म्य के नाम से प्ले लिस्ट बनाया गया है, आप वहां से जा करके सभी अध्यायों के कथा को श्रवण कर सकते हैं। हिंदू धर्म में माघ महीने का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। माघ के महीने में गंगा स्नान करना, दान पुण्यों का कार्य करना, भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान श्री कृष्ण का पूजन करना, यह सब बड़ा ही पुण्य फलदायक माना गया है। तो आइए सुनते हैं माघ मास महात्म्य में चौदहवें अध्याय की कथा। तो बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय, भगवान श्री कृष्ण की जय, सर्वदेवी देवता की जय। कार्तवीर्य बोले कि हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, हे सुव्रत, माघ स्नान का बड़ा प्रभाव क्यों कहा जाता है? एक वैश्य माघ स्नान के पुण्य से छूटकर दूसरों के साथ स्वर्ग में कैसे गया? उनको विस्तार सहित कृपा कर मुझसे कहिए। दत्तात्रेय जी ने कहा कि हे पुरुषोत्तम, जल स्वभाव से ही उज्जवल, निर्मल, शुद्ध, सफेद, मलनाशक, पापों को धोने वाला होता है, प्राणियों का पोषण करने वाला जीवन तारक तथा नारायण देव है। ग्रहों में सूर्य तथा नक्षत्रों में चंद्रमा की तरह उत्तम सब कार्य के लिए माघ महीना है। मकर के सूर्य में माघ महीने में प्रातः काल गाय के पैर डूबने योग्य जल में भी स्नान करने से पापियों को स्वर्ग मिलता है। हे राजन, शक्तिहीन इस युग में तीन ही दिन स्नान करे तथा धन का इच्छुक यथाशक्ति दान करे तो वह मनुष्य दीर्घायु तथा धनी होता है। माघ महीने में सब तिथियों का सत्कार कर बारह स्नान करने वाले को मुक्ति पद अवश्य प्राप्त होता है। अब मैं तुमसे माघ स्नान के उच्च नियमों को कहता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। उत्तम यह है मनुष्यों को भूमि पर सोना, तिल मिलाकर घृत का हवन करना, सनातन वासुदेव भगवान का तीनों समय पूजन तथा अखंड दीप दान करना चाहिए। ईंधन, वस्त्र, कंबल, जूता, कुमकुम, घृत, तेल, कपास, काठा, रुई, पवनी तथा अन्न दान देना चाहिए। वेद पाठी ब्राह्मण को रत्ती भर भी स्वर्ण देना जो कि पुण्य कारक माघ मास में है। हे राजन, यह दान कभी नष्ट नहीं होता। दूसरे की अग्नि न तोपे, ब्राह्मण से दान न ले। माघ महीने के अंत में हे राजन, ब्राह्मणों को यथाशक्ति भोजन करावे और दक्षिणा दे तथा एकादशी के नियम से माघ स्नान का उद्यापन करे। माघ मास में हे गोविंद, हे अच्युत, हे माधव, हे देव, इस स्नान से मुझको यथार्थ फल दीजिए। मौन रहकर इन मंत्र का सुमिरन करे। मकर के सूर्य में घर में गर्म जल से किया गया स्नान छह वर्ष का, बाहर बावली आदि में बारह वर्ष तक, तालाब में दुना, नदी में चौगुना, देवघर में दस गुना, महानद में सौ गुना, बड़ी बड़ी नदियों के संगम में स्नान करने से चार सौ गुना फल होता है। हे नरोत्तम, जो लोग माघ मास में गंगा जी में स्नान करते हैं, वे चार हज़ार युग तक स्वर्ग से ही नहीं गिरते। ऋषियों ने कहा है कि जो कोई मनुष्य माघ में गंगा या यमुना में संगम में स्नान करता है, वह प्रतिदिन हज़ार स्वर्ण मुद्रा तथा हज़ार कपिला गौ के दान देने का पुण्य प्राप्त करता है। तेन दत्तम हि गंगायाम यो माघे अश्नाति मानवः अनधारः सहस्त्रेतु कपिला न्यूतम तथा। इस प्रकार से माघ मास महात्म्य में चौदहवें अध्याय की कथा पूर्ण हुई। तो बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय, भगवान श्री कृष्ण की जय, सर्वदेवी देवता की जय। इसी प्रकार से आगे के अध्याय को सुनने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।